Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में 100 गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स, आपके लिए इस वक्त क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, आज पूरा दिन आपके रिश्ते में क्या हो सकता है, नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, उनका नेक्स्ट एक्शन आपके लिए कब तक आ सकता है और नेक्स्ट एक्शन में क्या हो सकता है, ठीक है। करंट में आपके रिश्ते में ऑब्स्टेकल्स क्या है, आपके लिए कुछ लव मैसेज देखेंगे और एंड में आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देखेंगे, ठीक है। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जी एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है। Angels, crystals, bracelet, crystal tree या क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है। आपको आपका बर्थ डेट और नाम से चार्ज करके दिए जाते हैं, अगले 7 दिन में आपके एड्रेस पे रिसीव हो जाते हैं, ठीक है। और मेरा सिर्फ एक नंबर है जो वीडियो में डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। मैंने कोई और नंबर शेयर नहीं किया है। तो कैंडल पे फोकस करें, आपके पर्सन के फेस को विजुअलाइज करें, उनका नाम 3 टाइम दिल ही दिल में दोहराए, आपके रिश्ते की अच्छी अच्छी बातें सोचें, एकदम रिलैक्स रहना है। गाइड करें यूनिवर्स। मेरे जो भी व्यूअर्स इस वक्त इस रीडिंग को देख रहे हैं, हमें इनके पार्टनर की ट्रू एनर्जीज दे मेरे व्यूअर्स के लिए, क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, गाइड करें। एकदम रिलैक्स रहना है, ओके। सबसे पहले यहाँ पे टूटा हुआ चांद बना है, तो आपके पर्सन आपके बिना खुश तो है नहीं, मिसिंग एनर्जीज भी है, इस रिश्ते में कंप्लीशन भी लाना है, आपको लेकर किसी से बात भी कर रहे हैं और यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी दिखाई दे रहा है। या तो हो सकता है कि आप लोग पहली बार सोशल मीडिया से स्टार्ट हुआ है आपका रिलेशनशिप, ठीक है। आप दोनों में से कोई एक है जो कि मतलब पहले से शादीशुदा है, डिवोर्सी है या तो विडो है, कुछ तो है यहाँ पे। और थर्ड पार्टी ऑब्स्टेकल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, पावरफुल है और थर्ड पार्टी रोमांटिक होने के चांसेस भी है, या तो ये इनके घर वाले हैं, ठीक है। क्योंकि ब्लैकिश एनर्जीज बहुत ज़्यादा है और नफरत की एनर्जीज बहुत ज़्यादा है, तो इनके घर वालों के दिल में आपको लेकर नफरत तो बढ़ती ही जा रही है। इनसे नहीं बर्दाश्त हो रहा है आपके इनके पर्सन जो आपको लाइक करते हैं, आपके साथ जो इनको नहीं अटैचमेंट है, इमोशनल अटैचमेंट, आपकी जो तारीफ आपके पर्सन अपने घर में करते रहते हैं, इनके घर वाले तो आपके अपोजिट ही बोलते हैं हमेशा, लेकिन जब ये आपकी साइड लेकर आपसे बात कर रहे हैं, ऐसा कल या आज सुबह हुआ है या तो कल रात हुआ है, देर रात 11-12 बजे, ठीक है। तो कुछ तो आपके बारे में गलत बात बोली गई थी जो आपके पर्सन ने पकड़ लिया उस बात को, यस, इनको पता है कि इनके घर वाले आपको पसंद नहीं करते, लेकिन आपके खिलाफ अगर कोई बोले तो ये उनको आंसर तो दे देते हैं, ठीक है। तो भले उसके बदले इनको कुछ गलत बोला जाए, तो कोई तो है जो आपके पर्सन को हर्ट किया है, गलत बोला है, और आपके पर्सन को उसमें भी बहुत ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिला है कल रात, और आपके पर्सन वो बात करंट में अपने दिमाग में चला रहे हैं, ठीक है। इनको बुरा तो बहुत लगता है आपको लेकर कोई कुछ गलत बातें जो सुना देता है इनको, लेकिन फिर भी इनको लगता है कि इनको उतना तो आपके लिए करना चाहिए कि आपके लिए कोई इनके सामने कुछ गलत बातें बोल दे तो या इनको एटलीस्ट रिप्लाई तो करे। इनको ये प्रोटेक्शन वाली एनर्जी फील हो जाती है कि आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपको सिक्योर कर रहे हैं, और ये जो कि सामने वाले को आपकी इनको कितनी जरूरत है ये इनको शो करते हैं कि कम से कम इनको इतना तो समझ में आ जाएगा कि अगर ये इनको और ज़्यादा इरिटेट करेंगे और सच में आपसे हमेशा के लिए तोड़ने की कोशिश करेंगे तो आपके पर्सन खुद के साथ कुछ गलत कर सकते हैं। ये एनर्जीज आपके पर्सन उनको फील कराना चाहते हैं, बिना बोले धमकी देना चाहते हैं, नहीं बिना बोले इमोशनल ब्लैकमेल करना। आपके पर्सन बहुत ज्यादा लॉस्ट है, इवन इनका फेस देखकर ही ना किसी को भी पता चल जाता है कि इसको कुछ तो तकलीफ है, ठीक है। खास करके इनकी मम्मी, इनकी सिस्टर नोटिस कर पाते हैं आपके पर्सन के फेस को देखकर कि ये अपनी जिंदगी में अगर इतना सैड है और अपने काम से भी खुश नहीं है, मतलब अगर ये ऑफिस जाने वाले पर्सन भी है ना, बहुत ही ज्यादा डीमोटिवेट रहते हैं, एनर्जी लेवल डाउन रहता है, खाने पीने पे ध्यान नहीं है और चेहरे पे स्माइल गायब हो चुकी है। तो इसका मेन रीजन है कि इनकी लव लाइफ डिस्टर्ब है, जो इनके घर वालों में से इनकी मम्मी और सिस्टर नोटिस कर पाते हैं। और आपके पर्सन को जो कि इनका दिल पिघलता तो है, इनको बुरा भी लगता है, लेकिन फिर भी इनकी फैमिली जो आपके अपोजिट है ये कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो थोड़ा बहुत सॉफ्ट कॉर्नर इनके घर में सिर्फ इनकी मम्मी और सिस्टर के लिए है, सिस्टर के दिल में है, आप दोनों के रिश्ते के लिए, ठीक है। लेकिन फिर भी ये सोचते हैं कि आपके पर्सन का एनर्जी चेंज हो जाएगा, ये थोड़ा बहुत अपने आप को संभाल लेगा, तो फिर ये कोई नेक्स्ट स्टेप ले सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप मतलब कि यही कि इनको आपसे अपने बच्चे को हमेशा के लिए दूर करना है, किसी और के गले में बांध देना है, या तो हो सकता है कि बांध भी दिया है, ठीक है। आपके पर्सन सिर्फ आपसे प्यार करते हैं, आपके लिए लॉयल है, ये इनके घर वालों को अब तक तो यकीन हो चुका है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा लड़ते हैं आपके लिए, ठीक है। इवन अगर इन्होंने आपको पहले कभी बोला होगा कि आपके लिए एफर्ट्स लगा रहे हैं और आपको इनकी बात पे भरोसा नहीं हुआ होगा, लेकिन वो सच था, वो पहले भी आपके लिए एफर्ट्स लगा रहे थे और आज भी और कल भी, ठीक है। कल भी इस पर्सन ने आपको लेकर कुछ बात छेड़ी है, शायद इनके रिश्ते की कोई बात चली होगी तो इन्होंने आपका प्रपोजल फिर से रख दिया कि अगर मुझे शादी करनी तो मैं इसी से करूंगा, नहीं तो मुझे शादी नहीं करनी है, मैं जिंदगी भर ऐसे ही रहूंगा। अगर आपको जाति से प्रॉब्लम है, ऊंच नीच से प्रॉब्लम है, हमारे एज से प्रॉब्लम है, तो ठीक है ना, कोई बात नहीं है, अगर मैं उससे शादी करूंगा तो ना आपका नाम खराब होगा, लेकिन मैं किसी से भी शादी नहीं करूंगा तो आपका नाम खराब नहीं होगा। तो आप मुझे फोर्स नहीं कर सकते किसी और से शादी करने के लिए। आपके पर्सन ने ऐसा कुछ एनर्जीज, ऐसे कुछ रिप्लाई इनके घर वालों को दिया है जिस वजह से इनको कल बहुत बड़ी डांट पड़ी है, ठीक है। यस, नेगेटिविटी बहुत ज्यादा है। टॉरस और कैप्रिकॉर्न वृषभ कन्या मकर राशि, एरीज लियो सजिटेरियस मेष सिंह धनु राशि, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस कर्क वृश्चिक मीन राशि आपके आपके पर्सन की है। जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस मिथुन तुला कुंभ राशि भी है। सबके ही साइंस आए हैं। आपके पर्सन को करंट में डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ रही है, ठीक है। ये डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि आखिर ये चाहते क्या है। कभी इनका दिल करता है कि इनको शादी नहीं करनी है, अकेले ही रहना है। कभी दिल करता है कि आपके बिना जी नहीं पाएंगे, इनको अपने घर वालों के अपोजिट जाकर आपको अपना लेना चाहिए। और कभी दिल करता है कि नहीं, आपको भी छोड़ दे, घर वालों को भी छोड़ दे और कहीं और जैसे कि पर्वत पे जाके बैठ ले या तो किसी जंगल में चले जाए। इस तरह से मतलब नेगेटिविटी बहुत ज्यादा बढ़ा ली इस पर्सन ने। और आपको भुलाने के लिए जो आपकी इनको इतनी याद आती है, अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट करने के लिए ये पर्सन अब बहुत काम भी करते हैं, ऐसा नहीं कि काम नहीं कर रहे, अपने आप को थका रहे ये पर्सन ताकि इनको नींद आए। बहुत मेहनत करने के बाद और अपनी लाइफ में पैसा अट्रैक्ट भी कर रहे हैं, उसके बाद भी इस पर्सन की जिंदगी में हैप्पीनेस नहीं है, ठीक है। नींद नहीं आ रही है इस पर्सन को, चैन और सुकून इस पर्सन का जा चुका है जब से इन्होंने आपको डिस्टेंस दिया है, ठीक है। इतना थक जाते हैं लेकिन फिर भी ये पर्सन रात को सो नहीं पाते, थकान महसूस ही नहीं होती इनको कि आखिर ये करे क्या। आपको दिमाग से निकाल भी नहीं पाते और घर वाले हैं जो कि इतना पागल कर दिया आपके पर्सन को। आपके पर्सन के और आपके रिश्ते में इनके घर वाले सिर्फ और सिर्फ ऑब्स्टेकल्स बढ़ाने के काम कर रहे हैं, ब्लॉकेजेस बढ़ाने के काम कर रहे हैं, आपके पर्सन का माइंड और डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं। और ऐसे नहीं तो वैसे, भले हम जादू टोना करेंगे, स्पेल्स करेंगे तेरे ऊपर, लेकिन तुझे उसका होने नहीं देंगे। बहुत ज्यादा आपके पर्सन के ऊपर इन लोगों ने बहुत ज्यादा पाबंदियां लगा दी है, ठीक है। इनके घर में बहुत झगड़े की एनर्जी है कम से कम पिछले 2-3 दिनों से, ठीक है। और जो कि टॉपिक आप ही का होता है, कुछ ना कुछ लेकर कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं से कुछ भी बात निकल जाए, लेकिन एंड वो आप ही की तरफ होती है, ठीक है। आप ही को लेकर इस पर्सन को टॉर्चर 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 है, ठीक है। मतलब कुछ लॉस भी हुआ है, कहीं पे कुछ काम नहीं हुआ है, या तो किसी और में लड़ाई झगड़ा हुआ है, तो इन्हीं से कनेक्ट किया जाएगा कि अगर तू ध्यान देता तो ऐसे नहीं होता, अगर तू कुछ करता तो तेरा लॉस नहीं होता, अगर तू ऑफिस पे टाइम पे जाता तो तेरा किसी और से झगड़ा नहीं होता। तू ही है जो कि तेरा माइंड तूने पागल कर कर रखा है किसी और के चक्कर में, एक ऐसे पर्सन के चक्कर में जो कि तेरा है ही नहीं। वो तो चीटर है, वो तो धोखेबाज है, उसका तो कैरेक्टर अच्छा नहीं है, वो पर्सन ही हमारे जाति का नहीं है, क्या ही हमारे घर को संभालेगा, या तो फिर या तो क्या ही हमसे मैच करेगा। मतलब इस तरह से आपके पर्सन को बार बार आपके याद दिलाकर मतलब आपको जलील करते हैं ये लोग आपके पर्सन के सामने और इनको तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पर्सन अब जैसे तैसे हो रहे हैं अपना, जो कि आपके पर्सन जैसे तैसे सिर्फ जीने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और जब तक इनसे झेला जाएगा तब तक आपके पर्सन झेलेंगे, तब तक ये पर्सन ना तो आपको कुछ ऐसे क्लियर आके बताएंगे कि इनके घर में चल के आ रहा है, क्योंकि इनको नहीं लगता कि ये जो भी एनर्जीज हो रही है आपको लेकर या आपको बताने की जरूरत है। आपको खुशी तो होने वाली ही नहीं इनका ये सब कुछ सुनकर, आपको दुखी होगा, लेकिन आपको आपके पर्सन के ऊपर दया आएगी, ठीक है। आप हो सकता है कि खुद ही इनको बोल सकते हो, हो सकता है कि आप खुद ही इनको बोल दोगे कि देख इतने अगर प्रॉब्लम्स है तो कोई बात नहीं, मैं मेरे घर वालों की मर्जी से शादी कर लूंगी, तुम्हें मेरे लिए इतनी तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप इसे इतना प्यार करते हो, आपसे इनका दुख नहीं देखा जाएगा, ठीक है। इसी वजह से ये पर्सन जो कि आपको अब हर्ट नहीं करना चाहते, इनके घर वाले जो भी आपको लेकर थॉट्स बना रहे हैं, ठीक है। आपकी तरफ अट्रैक्टेड है, आपकी इनको जरूरत बहुत ज्यादा है, लेकिन इन्होंने अपने आप को बिजी कर लिया है, ठीक है। हो सकता है कि इन्होंने कोई प्लान बनाया है शॉपिंग पे जाने का और वहां पे कुछ आपके लिए शॉपिंग भी करने वाले हैं। अगर आप लड़की हो तो कोई ड्रेस हो सकता है, कोई नेकलेस हो सकता है, और अगर आप लड़का हो तो कोई वॉच, कोई शर्ट, ठीक है, आपके लिए परचेस करने वाले हैं या आपको देना चाहते हैं, ठीक है। अगर ये आपको पर्सनली नहीं भी मिलेंगे तो ये आपको कोई कुरियर सेंड करेंगे, लेकिन इनकी तरफ से आपको कुछ तो आ रहा है और न्यू अपॉर्चुनिटी भी आपके इस रिश्ते में आ रही है। आपके पर्सन ने ही बहुत ज्यादा इनिशिएट किया है, ठीक है। अभी अपने घर वालों के अपोजिट जाने की कोशिश करते हैं, उनको जवाब देने की कोशिश करते हैं, आपके लिए स्टैंड लेने की कोशिश करते हैं, आपके लिए झगड़ते हैं। मतलब इस पर्सन की आपकी तरफ आने की पावर तो इंक्रीज हो चुकी है, ठीक है। जो इन्होंने आसानी से हार मान ली थी कि शायद कुछ नहीं हो सकता, आपका और इनका कभी रियूनियन नहीं हो सकता, शादी नहीं हो सकती, अब इस पर्सन का माइंडसेट एकदम अपोजिट है कि अब इन्होंने हार मानना ही नहीं है, क्योंकि इन्होंने जीने की कोशिश कर कर देख लिया है और बहुत एफर्ट्स लगाकर, जैसे मैंने बोला, इतनी मेहनत करने के बावजूद भी इनको नींद नहीं आती है। खुशी चाहिए, सुकून की नींद चाहिए, तो आपके अलावा, आपके पास आने के अलावा और आपको अपनाने के अलावा इस पर्सन के पास कोई रास्ता नहीं है। तो भले इनके फादर इनको कितना भी डांटे या तो मारे पीटे कुछ भी करे, इनको भी इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये पर्सन आपके लिए बहुत ज्यादा इमोशनल है। बस इनको ऐसा लगता है कि इनकी इस एनर्जीज को, इनकी इस नेगेटिव बातों को और इनके घर में जो भी चल रहा है, ये अगर आपके सामने आकर आपको बताएंगे तो आप इनके ऊपर पता नहीं पहले तो भरोसा करोगे कि नहीं, आप इनको समझने की कोशिश करोगे कि नहीं। इनको डर है इस बात का। इन्होंने आपके साथ जो अपने घर वालों की मर्जी से आपको छोड़ा था, आपको डिस्टेंस दिया था, अभी अपनी जरूरत के हिसाब से आपके पास जो आ रहे हैं, तो आप इनको जो कि होता है ना, मतलब इनको याद दिलाओगे कि इन्होंने जो आपको डिस्टेंस दिया था, उस डिस्टेंस पीरियड में आपके क्या क्या हाल हुए हैं, आप कैसे जिए हो और कैसे डर डर के रात को उठते थे, कैसे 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 बुरे ड्रीम्स आपने देखे हैं आपके इस रिश्ते को लेकर, अपने आप के साथ जो धोखा हुआ है वो धोखा आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ। आप जितने डिप्रेशन में थे, आप इनको सब कुछ सुनाना चाहते हो। इनको इसी बात का डर है कि इनको लगता है कि आप इनको ये सब कुछ सुनाओगे तो पता नहीं ये कैसे आपको फेस कर पाएंगे, ठीक है। करंट में तो ये आपसे मिलने के बारे में सोच रहे हैं और ये इनके अंदर हिम्मत है अभी अपने घर वालों से लड़ने की आपके लिए, ठीक है। नंबर 222 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा जो कि मिसिंग एनर्जीज को बता रहा है, 555 चेंज को बता रहा है और यस नंबर 111 न्यू बिगिनिंग को बता रहा है, ठीक है। तो न्यू बिगिनिंग तो 100% है आपके इस रिश्ते में। अगर किसी को इनिशियल्स जानने हैं तो यहाँ पे P S T J Y A C F M Q, ये कुछ इनिशियल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन ऑल साइंस रीडिंग थी तो जिनको फील हुआ कि हाँ ये रीडिंग मेरी है, ये उन्हीं के लिए थी, ठीक है। अब हम देखते हैं आपके रिश्ते में आज पूरे दिन में क्या हो सकता है। गाइड करो यूनिवर्स, आज पूरे दिन में इनके रिश्ते में क्या हो सकता है, आज पूरे दिन में इनके रिश्ते में क्या हो सकता है, आज पूरे दिन की एनर्जीज। ओके, कोई मैजिक, कोई मिरेकल तो होने वाला है, ठीक है। हो सकता है कि जैसे मैंने बोला इस पर्सन के अंदर आपके लिए लड़ने की स्ट्रेंथ है, थर्ड पार्टी के अपोजिट जाने की स्ट्रेंथ है, तो बहुत सारे लोगों के पर्सन आपसे आज बात करने वाले हैं, ठीक है। न्यू बिगिनिंग होने के चांसेस बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। आपको आपके पर्सन की तरफ से मैसेज आ सकता है, टेक्स्ट मैसेज, कुछ कॉल आ सकता है और ये आपको मिलने के लिए बुला भी सकते हैं। या तो ये आपको कोई डेट बताएंगे कि क्या आप इस डेट को इनसे मिलोगे। आपके तरफ से प्रोटेक्शन की एनर्जीज रहेगी क्योंकि आप आसानी से इस पर्सन के ऊपर भरोसा नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपके पर्सन ने जो भी आपको अपने फैमिली की वजह से जो भी एनर्जीज दी है, जो भी फील कराया है और जैसे भी ट्रीट किया है, आपके दिमाग से ये बातें अब जाती नहीं है, ठीक है। आपके पर्सन की तरफ से एफर्ट्स आएंगे या अच्छे से बात करने की कोशिश आज कर सकते हैं, लेकिन आपकी तरफ से इस पर्सन को बहुत ज्यादा, मतलब आप अब इस पर्सन को नहीं समझना चाहोगे, ठीक है। आप इस पर्सन से जैसे कि रिवेंज लेना चाहते हो। अब आपको ना ऐसी एनर्जीज फील हो रही है कि मुझे इसकी जरूरत तो नहीं है लेकिन इसकी वाट लगानी है, ठीक है। वाट लगानी मतलब कि अगर इनका चैन और सुकून जा चुका है तो आप इस पर्सन को अब चैन से सोने देना ही नहीं चाहते। इस तरह से एनर्जीज आपके पर्सन को आपकी फील होगी, ठीक है। लेकिन फिर भी चांसेस है कि आपसे बात करने की कोशिश करेंगे। गाइड करिए यूनिवर्स, इनके रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, इनके रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, नियर फ्यूचर आपके रिश्ते में यस सिक्स ऑफ वैंड, जैसे मैंने बोला बहुत सारे लोगों के पर्सन आपसे मिलने के लिए आने वाले हैं और इसका मेन रीजन यही रहेगा आप इनकी जिंदगी में नहीं हो, जिस वजह से आपके पर्सन की हालत बहुत ज्यादा खराब है, ठीक है।
इस एनर्जी से निकलने के लिए आपसे मिलना ही मिलना है। और जैसे मैंने बोला था, रीडिंग में भी आया था कि इन्होंने आपके लिए कोई गिफ्ट परचेस किया है, वो गिफ्ट आपको देना चाहते हैं। ट्रैवलिंग इन नियर फ्यूचर, अगले 8, 10, 15 दिनों में आपका मीटिंग है, ठीक है। आप मिलोगे और सब कुछ पॉजिटिव होने वाला है। जो आप चाहते हो वैसे ही आप कुछ सुनोगे इस पर्सन से। और शादी का कमिटमेंट अगर आपको चाहिए तो आपके पर्सन आपको शादी का कमिटमेंट देने के लिए भी रेडी है, ठीक है। अब इन्होंने आपको चुन लिया है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। ऐसी एनर्जीज में इस वक्त अगर इनके पर्सन इनसे कुछ बात करना चाहेंगे तो क्या बात कर सकते हैं? इनके पार्टनर इस वक्त इनसे कुछ बात करना चाहेंगे तो क्या बात कर सकते हैं? वो आपको कहेंगे कि इन्होंने आपको डिस्टेंस दिया, आपसे रूड एनर्जीज दी, इस बात के लिए आप इनको प्लीज माफ कर दीजिए, लेकिन अब इनके लिए अपने फैमिली से ज्यादा आप इम्पोर्टेंट हो और ये इस रिश्ते को दिल से बैलेंस करने के लिए अब रेडी है, आपसे शादी करने के लिए रेडी है। आपको करंट में यही कहना चाहते हैं। गाइड करिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स की करंट एनर्जीज क्या है? इनके पार्टनर जैसे सोच रहे हैं, क्या सच में मेरे व्यूअर्स ऐसे ही फील कर रहे हैं? मेरे व्यूअर्स के करंट एनर्जीज क्या है? आपकी एनर्जीज चेक कर लेते हैं। आप इस पर्सन ने जो आपको धोखा दिया है ना, आप ना इनको माफ करने की एनर्जीज में नहीं हो, ठीक है। क्योंकि इस पर्सन ने जो आपको टॉवर दिया था, आपको ना अब ये पर्सन अपनी जिंदगी में बर्दाश्त नहीं होंगे, क्योंकि अगर ये आते भी हैं ना फिर भी आपको ना वो चीटिंग वाली एनर्जीज ही बार बार याद आएगी, ठीक है। अब भले आपको शादी का कमिटमेंट दे, आपसे सच में शादी करने के लिए रेडी हो जाए, या तो आपका सच में शादी हो भी जाए, लेकिन आप इस पर्सन के ऊपर कभी भरोसा नहीं कर पाओगे। ऐसे पर्सन के साथ जिंदगी बिताने से बेटर है कि जिसके ऊपर आप भरोसा नहीं कर पा रहे हो इसको रिजेक्ट किया जाए। आपकी साइड से अब टॉवर आया है, आप इस पर्सन को अब छोड़ना चाहते हो, ठीक है। तो जो इनको लग रहा है कि आप रिवेंज वाली एनर्जीज में हो तो वो सही है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। तो मेरे व्यूअर्स को करना क्या चाहिए? क्या मेरे व्यूअर्स को सच में ऐसी एनर्जीज इनके पार्टनर को देनी चाहिए? क्या मेरे व्यूअर्स को ऐसी एनर्जीज इनके पार्टनर को देनी चाहिए? हीरोपंत आया है, ठीक है। आपका दिल तो टूटा है, जख्मी दिल का इलाज एक ही है कि आपके पर्सन का प्यार आपको फिर से मिले। और अगर आपको लगता है कि नहीं, इनका प्यार भी आपको ठीक नहीं कर सकता और आपके जख्मों को ताजा करेगा अगर ये पर्सन आपके सामने आते हैं, अगर आपका फिर से पैचअप होता है तो ये डिसीजन आपका है, क्योंकि एनर्जीज में बॉटम में ही थ्री ऑफ सोर्ड्स आया है। तो अगर आपका दिल नहीं कर रहा है ना तो आपको इस रिश्ते को हाँ नहीं बोलना है, क्योंकि इस पर्सन की तरफ से तो अब रास्ता क्लियर है कि ये आपको अपनाने के लिए आ रहे हैं, ठीक है। बहुत जल्दी आएंगे, कुछ लोगों को तो आज भी एक्शन आ सकता है। सब कुछ आपके पर्सन के साइड से पॉजिटिव होगा, आपका दिल इस रिश्ते के लिए नहीं मानेगा, ऐसा होने वाला है, ठीक है। आपको अब ट्रस्ट इश्यूज बढ़ चुके हैं आपके पर्सन को लेकर। तो ऐसी एनर्जीज में हम आपके लिए एंजल गाइडेंस देख लेते हैं, करंट में एंजल्स क्या कहना चाहते हैं। गाइड करिए यूनिवर्स।
मेरे व्यूअर्स तो बहुत ज़्यादा हर्ट हो चुके हैं, इनको माफ़ करने के लिए रेडी नहीं है। मेरे व्यूअर्स बहुत ज़्यादा हर्ट है। इस वक्त मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है? इस वक्त मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है? करंट में angel guidance let go. Okay, कोई बात नहीं, आप let go कर दीजिए, ठीक है, आप let go कर दीजिए, आपकी ज़िंदगी में अबंडेंस ही आएगा। अबंडेंस आएगा मतलब कि जो आपके लिए अच्छा है वही आपको मिलेगा। कुछ समझ भी नहीं आ रहा है और आप इस पर्सन को माफ भी नहीं कर पा रहे हो, तो let go करना बेस्ट है, ठीक है। तो यस, यही ही रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।